हलो मैं आपको फस्त में थुन मतलब मास्टुडेशन इसके बारे में जानकरी देने वाला हुआ मैं शाम को मेरे क्लीनिंग भी बैठा हुआ था तो यह 21-22 साल का लड़का मेरे चेंबर में धीरे से अंदर आया है बहुत ही डरा हुआ और वो आके फिर मने उसको बला बैठो तो बहुत है कि मैं तो यहां चार बार पहले आके गया है मुगर मेरे हिम्मत नहीं आपसे बात कर मेरे कि मुझे हस्त मेरे तुन करने की मतलब मास्ट्रूबेशन करने की आदत है और उससे मैं बहुत कमजोर रूते जा रहा हूँ इसलिए मैं आपके पास मैं है तो उसको मैं नहीं बिढ़ा है उसको शांतिय से समझ लिया पूरा उसको कांफिड़न्स दिया अपने विश् मुझे इसलिड़न्स ःक्षे साल से मस्टूबेशन करत हूं मुझे हस्त में तुन करता हूं और उसके माइना इन एन विया बहुत बाहर गा रहा है और उसके मैं मैं तपास लिया उसको मैं राव चेक जिए इस आपर कमशिन से उसको था आते बाचे ब्लेटा नस सब ह्वे ना में बिढ़ाया और तरी उसको समझाया। मास्टरबेशन या हस्तमेहतुन जो है वो कोई विमारी नहीं है। हस्तमेहतुन मतलब हाथ से किया हुआ महितुन वो हस्तमेह। इसके मारे में लोगों के मन में बहुत गलत फिंद है। इसमें करते हैं, करते हैं कि शिस्न जो रहता है, तो शिस्न को ऐसा हाथ के उपर रखे और हाथ के ऐसे मुट्टी करके उसको घर्शन करते हैं, शिस्न का घर्शन करते हैं, और जब घर्शन करते हैं, तो उसमें महिथून जैसा मतलब, सेक्स जैसा मतलब, जैसा सेक्शुल इं अबर होता क्या है कि लोगों ने paper में, अदबार में कुछ पढ़े रहता है, कोई advertisement में रहती, कोई उसने YouTube में देखे रहता है, कोई उनने Ayurvedic दवाईयों के बारे में सुना रहता है, या कोई bhundhu वेच्डे जो रहे हैं उनके बारे में सुना रहता है, करना अच्छा नहीं है। मैं उसको समझा है कि हस्तो मेतून करना यह नौमल जब बच्चा जो रहता है वह 12-13 साल के बाद में जब उसमें sexual changes आते हैं, उसमें sex characteristics जब develop हो जाते हैं वह जब पूरुष बनता है, वह जब आदमी में आता है, बड़ा होता है मतलब hormonal changes उसके body में आते हैं, तो फिर होता क्या है, जब hormonal changes आते हैं तो उसको ऐसे मुझ आना, दाड़ी आना, बाकि जब बाल आना वैसा शुरू हो जाता है और उसको शिस्तन में tension भी आना शुरू होता है, मतलब हो जाता है, अब एक तो वह वीचार जब आते हैं तो इतने वीचार आते हैं कि फिर वह उसको ऐसा कुछ सुचता नहीं कि मैं कुछ करूँ जब वह हस्तन में tension करता है, masturbation जब करता है तो होता गया है कि sexual energy जो है वह शान्त हो जाती है, relax उसको लगता है और वह काम कर सकती है तो मैंने उसको समझा है कि हस्तन में नहीं कोई बाब नहीं है, यह कोई abnormal नहीं है, कोई बिमारी नहीं है जितनी भी बार आपको करना है उत्तेवार आप रोज भी पस्त मैं तुम कर सकते हैं उसमें कोई गलत नहीं है मगर हमारे समें क्या रहा है, बताय हुआ है कुराने हमारे शास्त्रों में कि ब्रह्मा चरिय जो है उसका पालन करना चीए शादी के पहले ऐसी जैसी कोई क्रिया करम जो है इसमें कोई हिस्ता नहीं लेना चीए, अपना भीर्य बाहर नहीं जाना चीए प्रश्त बताया है कि एक बुन जो भीर्य का रहता है वो अस्य बुन उसके खुन के बता परिता है पर वो सोचता है कि मैंना इतने सारे भून इतना सारा एक, दो एमेल, तीन एमेल जो भीर्य बाहर चले गया और मतलब कितना खुन गया, कितनी ताकत बेए और वो रिसाब करता है लगता है कि नेनी अभी मेरी ताकत रोज बाहर गया रही है फिर अपने दोस्तों को भी पूछता है और कहीं बहार किताबे खरीबता वहां देखता है और इसमें अकसर ऐसा मालम करता है कि ने तुम करना गलत है मतलब मास्टुएशन करना गलत है और उससे कमज़नी आते रहे हैं तो उसके दिमाग के उपर उसका असर आना चलोगता है कि मैं मास्ट्रिकेशन कर रहा हूं। दिमाग में ऐसा विचार, subconscious mind में पका विचार, belief system हो जाती है कि नहीं मैं गलत कर रहा हूं। दिमाग में पकर इस को बच्ची कर रहते हैं। जो समागम करते हैं, सम्दूख करते हैं, उसमें कुछ भी नहीं है, समागम जो होता है, वो वुरत के साथ हैं, लेडी के साथ में होता है, और र offense וई it RNA करने की प्रक्रिया है, हएं तो दोनों मेें actually फरत कुछ भीनिह है इसमें भी घर्षन होता है, उसमें भी घर्षन होता है, इसमें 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 भी घर्षन और लड़के भी उसको stimulate करके, उसको tingling करके, tickling करके, उसको उत्य जना आती है और उसमें भी उसको मज़ाते हैं. तो लड़के भी शादी के पहले हस्तमेहतुन करती हैं, लड़के भी करते रहते हैं, इसमें कोई गलत नहीं है, विर्या कितना भी काया तो भी गलत नहीं है, और इसमें लोगों को जान करें दना जरूरी है, कि शादी के पहले, यदि वो हस्तमेहतुन करते हैं तो उल्टा अ प्रोस्टिटूशन उसमें यहाएंगा नहीं। तो वह भी करेंगा नहीं। तो इसलिए हस्तमेटुन नोर्मल है, नाचिरल है। मगर शादी के बाद में यह हस्तमाइजन होता है। और शादी के बाद में अपने पत्नी के साथ में संभोग सुप न लेते हुए। उसने फूसमे अगरना पसंद किया तो फिर वो एक तरह की बीमारी है! अगरह रे शाइने के बात मैं ऐंजी पत्नी घर में नहीं है- पत्नी को कोई बीमारी है या पत्नी काहीं बाहर अगवा निकल गई है और इसकोई इच्छा होती है- और वो उस समय हस्तमेतुन करता है तो वह भी नांगल और पत्नी के साथ में सुखन नहीं लेना और उसके बदल हस्तमेतुन करना यह दिरत है क्योंकि फिर उसमें क्या होता है कि उसमें पत्नी को सुखन मिलने से फिर उसमें मतलब वो दोना में प्राब्लेम्स आसकते है तो इसमें कोई दवा नहीं है, वो जो हैबिट है उसको दूर करना नहीं है, वो बीमारी नहीं है, तो यह जानते होना जरूरी है, इसके लिए आप हम जो sexual education क्यों करते हैं, तो इसकी शिक्षा आप लोगों को दो, यह वीडियो लोगों के साथ में शेयर करो, अधिक जान करे सकते हैं, फिरें डिपेस भेज सकते हैं, या पेश क्यों पर लाइक कर सकते हैं, ता कि आपको इसमें से जान करें मिलेगी, हमारी वेबसाइट है, उसको वहाँ भी आप विजिट करके, वहाँ भी आपको जान करें मिल सकते हैं, so thank you very much.